नमस्कार भाइयों बहनों साथियों एवं प्रिय दर्शकों, जो सभी लोग मुझे इस पूरे दुनिया में कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, आप सभी को बता दूं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी भारत सरकार की ssc कमीशन द्वारा cgl के recruitment कराए जाने वाले प्रोसेस में आपको बता दूं, कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन होता है हर साल cgl नाम से ssc द्वारा कराया गया एक ऐसा गवर्नमेंट एग्ज़ाम जो कि गवर्नमेंट जॉब्स के लिए होता है, जिसके अंदर काफ़ी तरह के ऐसे पोस्ट हैं जो कि ग्रेजुएट्स को जॉब देते हैं भारत देश में। आज के समय पर अगर बात करें तो ssc एक उन बड़े कमीशनों में से एक है जो कि आज के समय पर आपके AAO, JSO, JSA और भी बहुत सारे पोस्ट cgl के अंदर आते हैं जो कि आपके ग्रेजुएट्स कैंडिडेट्स को जॉब देने का काम करते हैं cgl द्वारा भारत सरकार के विभागों में। तो आपको बता दूं, इसके अंदर जो cgl का फाइनल result था, आपको बता देते हैं कि पहले इसमें दो टीयर में एग्जाम हुए, आपको पता होगा, फर्स्ट टीयर, सेकंड टीयर, और इस तरीके से इसका जो पैटर्न चलता है उस हिसाब से अब सारा कुछ होने के बाद डिक्लेरेशन ऑफ फाइनल result, आपका फाइनल result आ चुका है कि कितने लोग इस जॉब के लिए फाइनली सिलेक्ट हुए हैं, सारे अपने हर टीयर को देने के बाद वो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। इसके अलावा आपके साथ कट ऑफ डिस्कस होगी कि कट ऑफ क्या आई है इस बार, किस पोस्ट पर किस कैटेगरी में कितनी कट ऑफ आई है और कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट्स किस Category Wise सिलेक्ट करे गए हैं, सारी जानकारी आपको यहाँ मिलेंगी। आपको बता दूं, ये एग्ज़ाम भारत देश के युवा, स्पेशली भारत देश के ग्रेजुएट्स को जॉब देने के लिए एक ऐसा एग्ज़ाम है जिसका नाम cgl रख दिया है, सिंपल कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, यानी कि अलग-अलग ग्रेजुएशंस जो भी है आपकी उन सभी को लेकर यानी कंबाइंड कर कर एक ऐसा एग्ज़ाम करा रहे हैं जिसमें आपके कोई भी ग्रेजुएट आके इस जॉब को ले सकते हैं। ये इसकी एलिजिबिलिटी में रहता है। अगर इसी तरीके से आप chsl पूछ रहे हैं तो chsl रहता है जिसमें कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल, यानी कि वो आपका जो एग्ज़ाम होता है वो होता है उन लोगों के लिए जो लोग आपके ट्वेल्थ क्लास पास्ड होते हैं, उनके लिए वहाँ पर उसमें जॉब आती है। तो बेसिकली नाम से ही ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि इनके एग्ज़ाम्स का मतलब क्या है। तो आपको बता दूं, अगर आप मान लीजिए हरियाणा, झारखंड, उड़ीसा, मेघालय, मणिपुर, केरला, कर्नाटका, assam, west bengal, तेलंगाना, त्रिपुरा और उड़ीसा और किसी भी ऐसे राज्य में या जगह में या गली मोहल्ले में भारत देश में आज के समय पर रह रहे हैं, या फिर आप एलिजिबिलिटी रखते हैं, नेशनैलिटी रखते हैं भारत देश की, तो आप सभी लोग इस पर एलिजिबल थे। वैकेंसियों की बात करें तो इसकी वैकेंसी जो है आठ हज़ार चार सौ पंद्रह वैकेंसी अभी तक बताई गई है, जो कि फाइनल वैकेंसी आपकी आई थी, आपको याद होगा। सबसे पहले notification में ये वैकेंसियाँ सात हज़ार पाँच सौ थी, इसको बढ़ाकर आठ हज़ार चार सौ पंद्रह करा गया, यानी कि इतने लोगों को यहाँ से जॉब मिल जाएगी फाइनली अभी तक के डेटा के हिसाब से, जो कि SSC द्वारा कहा जा रहा है। इसको डिस्कस आपसे पहले ही कर लिया गया था। यहाँ पर इस वीडियो में क्या करेंगे हम, मैंने आपको बताया, आपको दो शॉर्ट लिस्टिंग लिस्ट आई हैं कैंडिडेट्स की, दो, एक तो आपकी J S A, J S O और एक स्टैटिकल इन, इन्वेस्टिगेटर यानी कि S I, इन दोनों पोस्ट की एक लिस्ट है और इन दोनों पोस्ट के अलावा जितने भी cgl में पोस्ट है उसकी अलग लिस्ट है। आपको बता दूं cgl एक ऐसा एग्जाम है जिसको आप SSC की दृष्टि से एक टफेस्ट एग्जाम मानते हैं। हालांकि इसके ऊपर भी और लेवल्स में एग्जाम आप जानते ही हैं, मेडिकल के अलग होते हैं, इंजीनियरिंग में होते हैं और इसके अलावा सिविल सर्विस में यूपीएससी नाम से आईएएस एग्जाम होता है, आईएएस और आईपीएस और आईएफएस जैसे सर्विसेज के लिए। लेकिन अगर आप बात करें सी SSC में, तो SSC के जो ऊपर के टॉप एग्जाम्स हैं उनमें से cgl को टफेस्ट एग्जाम माना जाता है, क्योंकि इसके पोस्ट का जो काम होता है वो बड़े-बड़े पोस्ट होते हैं, बड़े-बड़े ऑफिसर के पोस्ट होते हैं और एक सरकारी विभागों में, सेंट्रल गवर्नमेंट्स के विभागों में ये पोस्ट होते हैं। इसी वजह से इनकी इंपॉर्टेंस मानी जाती है कैंडिडेट के द्वारा, इसीलिए वो फोकस्ड रहते हैं इसके ऊपर और बहुत लोगों का सिलेक्शन होता होता भी यहाँ पर रह जाता है, तो इसीलिए इसको टफ माना गया है। पर से अगर सिलेक्शन परसेंटेज बात करें तो आप देखिए सिर्फ इतने लोगों को जॉब मिलती है हज़ारों की संख्या में, लेकिन फॉर्म लोग लाखों में भरते हैं। तो आप समझ लो कि ये टेन परसेंट कह लो, टेन परसेंट लोगों को भी यहाँ से जॉब नहीं मिलती जो लोग फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, एग्जाम दे रहे हैं। ये इनका सिलेक्शन परसेंटेज है, आप देख लो, ये ही अभी के समय पूरा चल रहा है भारत देश में। चलिए इसमें मैं आपको बता देता हूँ बाकी सारी जानकारियाँ। आप कहीं से भी देख रहे हो भारत देश में, आप सभी लोग पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आप सभी लोगों के लिए खास रहेगा। सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर, पहले मैं आपसे Cutoff डिस्कस करता हूँ, उसके बाद आपको आपकी लिस्ट दिखाता हूँ और कुछ लोगों के नाम लेकर भी बताऊंगा यहाँ पर कि कौन लोग सिलेक्ट हुए हैं। सबसे पहले आप ये देखो, ये एक notice है आपका, इसमें Cutoff भी मिलेगी आपको। फाइनल result आ चुका है cgl 2023 का। result जो टीयर वन का था वो डिक्लेयर हुआ था 19 सितंबर में 2023 में। टीयर सेकंड का एग्ज़ाम जो लिया गया वो 26 और 27 अक्टूबर में लिया गया। और एक चीज़ और यहाँ पे बोली गई, जो आपने notification देखा था उसका पैराग्राफ नंबर 16.6 सभी लोग देखें तो उसमें ये लिखा है कि जो परफॉर्मेंस है सेक्शन वन में और सेक्शन टू में पेपर वन के टीयर टू एग्जाम में, यानी कि जो 26 और 27 अक्टूबर में हुआ उसके टीयर सेकंड के पेपर वन के सेक्शन वन और सेक्शन टू के एग्रीगेट परफॉर्मेंस के बेस पर कैंडिडेट को शॉर्टलिस्ट किया गया। एवोल्यूशन ऑफ सेक्शन थ्री, उसी का सेक्शन थ्री तभी चेक हुआ था जो फर्स्ट और सेकंड सेक्शन में पेपर वन में टीयर सेकंड में पास हुए। उसके बाद कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट यानी कि C K T module and data entry speed test, test for all post except जो S I और यानी कि स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड सेकंड के पोस्ट को छोड़कर बाकी सबके लिए डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट हुआ था। आपको पता होगा, एक कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट भी आपने दिया था। तो the candidate who did not qualify in section one plus section two, तो जो लोग सभी के सभी सेक्शन वन और टू में पास नहीं हुए थे वर नॉट, उनका जो है सेक्शन थ्री चेक नहीं हुआ था। आपको ये बात पहले ही क्लियर कर दूं। और द कट ऑफ, जो कट ऑफ डिटेल्स है and candidate available for all post except SI grade, SI मतलब ये सब इंस्पेक्टर नहीं है, स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर है, आप देख सकते हो यहाँ पर, और सेकंड ग्रेड में, और for further selection process are as follow. अब मैं आपको ये बताता हूँ इन्होंने फाइनली क्या कट ऑफ दिया है Category Wise और कितने कैंडिडेट को किस Category Wise कितना सिलेक्ट किया है, वो मैं एक जनरल आइडिया सबको दे के चलता हूँ। यहाँ पर सेक्शन स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर के पोस्ट को हटा दो और बाकी जितने भी पोस्ट cgl में भरे जा रहे हैं इस बार उसके रिगार्डिंग कट ऑफ जो है एससी अनुसूचित जाति की दो सौ बावन नंबर गई है, जिसके अंदर कैंडिडेट जो है सात हज़ार एक सौ ग्यारह सिलेक्ट किए गए हैं एससी से। एसटी से दो सौ इकतालीस गई है कट ऑफ और तीन हज़ार एक सौ अस्सी लोगों को यहाँ से सिलेक्ट किया है। ओबीसी में दो सौ इकहत्तर कट ऑफ गई है और इनके बारह हज़ार दो पाँच सौ इक्यानवे पाँच सौ इक्यानवे कैंडिडेट यहाँ पे सिलेक्ट हुए, यानी कि twelve thousand five hundred ninety one. Same E W S में seven thousand two hundred forty four candidate को सिलेक्ट किया है। यूआर में आप देखोगे तो यूआर में कम दिखेंगे आ, क्योंकि यहाँ पर अगर आप आ, जो आपका सिलेक्शन परसेंटेज मानते हैं, जो भी आप अपने सेंट्रल गवर्नमेंट्स के रूल देखेंगे, अगर वहाँ पर जितना आप, आप रिजर्वेशन देखते हैं तो ओबीसी वालों का मिलेगा और यहाँ पर उसी हिसाब से आप देखिए इनका कट ऑफ। अब देखिए कट ऑफ बहुत तरीकों से पे डिपेंड करता है। सबसे पहले रिजर्वेशन परसेंटेज देखा जाता है, फिर उसके अलावा ये देखा जाता है कि आपके शिफ्ट में पेपर कैसा आया, ठीक है, और ये सारी चीज़ों की वजह से कट ऑफ डिसाइड होती है। तो कास्ट की वजह से वो कम भी हो जाती है। अगर आप देखते हो तो सबसे ज़्यादा कट ऑफ हमें हमेशा यूआर वालों को देखने की मिलती है, यानी कि 287 कट ऑफ गई है उनकी सेकंड टीयर एग्जाम की cgl में, और उनका इतने लोग सिलेक्ट हो चुके हैं। E S M ex serviceman में 223 नंबर गई है। ओ एच यानी डिसेबिलिटी वालों की कट ऑफ हम यहाँ से देख सकते हो। तो इतने लोग सिलेक्ट हुए हैं कट ऑफ वाइज। तो टोटल उनतालीस हज़ार दो सौ तिहत्तर कैंडिडेट को यहाँ पर सिलेक्ट किया है फाइनली, और इन सभी को अब ये सभी लोग टीयर सेकेंड पास कर चुके हैं। और मैं आपको बता दूं, in addition to the UR candidate shown above, देखिए जो आपको यहाँ पर यूआर कैंडिडेट की लिस्ट दिख रही है छः हज़ार तीन सौ चौरासी, इसी लिस्ट में आपको ये स्टार करके बोला है इन्होंने, इसी लिस्ट में आपके जो है एससी कैंडिडेट एक हज़ार छियासठ हैं और एसटी दो सौ सैंतालीस हैं, और ये इन एडिशन टू द, अब देखिए अब आपको ये चीज़ें और जोड़नी है, मतलब यूआर वालों में आपको जो सारी दिख रही हैं तो ठीक है, इसमें यूआर वालों में आप इन इतने लोगों को और जोड़ के चलें, ये यहाँ पर ये कह रहे हैं एंड डिसेबिलिटी और other candidates qualifying at UR cut off at this stage. अच्छा ठीक है, तो बाकी ऐसे ये सारे कैटेगरी वाले इतने number of candidate in in category से रहे हैं जिन्होंने यूआर कट ऑफ से क्लियर करा है इस एग्जाम को। बात करें तो यहाँ पर in accordance with the notice आप अगर देखें तो 17 नवंबर और 20 नवंबर का आप एक notice देखें कमीशन पे, जहाँ पर ऑप्शन कम प्रेफरेंस फॉर्म था, जिन्होंने भरा था उन्हीं को जॉब मिलेगी। पहले ही बता दूं इसका प्रेफरेंस फॉर्म भरवा दिया गया था, आपको बता दिया था जिन लोगों ने अप्लाई कर दिया था, बहुत सही बात है। ये ऑनलाइन में भरवाया गया था आपसे, जो लोग जिन लोगों ने भी टीयर सेकंड एग्जाम दिया था सिर्फ उन्होंने। तो बावन हज़ार बानवे candidate who have submitted their preference online has been consider for further selection process. तो ये कह रहे हैं सेकंड टीयर हो जाने के बाद फाइनल आप जिन लोगों ने भी सेकंड टीयर एग्जाम दिया था, और अभी देखिए आप देखेंगे तो ये सिर्फ उनतालीस हज़ार लोगों को सिलेक्ट किया है और यहाँ पर कैंडिडेट के ऑप्शन फॉर्म आए हैं बावन हज़ार से भी ज़्यादा। तो ऐसे में इतने ज़्यादा कैसे आ रहे हैं फॉर्म? तो मैं आपको बता दूं इन्होंने अभी ये जो result दिया है ये अभी दिया है, कल रात में दिया है। और इसको अगर ऑप्शन कम फॉर्म की बात करें, ऑप्शन प्रेफरेंस की फॉर्म की बात करूं तो वो इन्होंने पहले भरवाया था, आपको पता होगा ये इन्होंने सत्रह तारीख से लेकर ये बीस नवंबर और दो तीन दिन इसको एक्सटेंड करके इसमें फॉर्म भरवाया था, आपको पता होगा, इसके बारे में डिस्कस किया गया था। और हर बार ऐसा ही होता है, cgl के सेकंड ईयर एग्जाम के बाद ये फाइनल result बनाने से पहले आपसे ऑप्शन फॉर्म भरवाते हैं, जिससे कि आप ये बताओ कि आपको कौन सा पोस्ट चाहिए, और फिर आपके मर्जी के बिहाफ पर और वैकेंसी वहाँ पर देखते हुए कि आपके नंबर के हिसाब से और वैकेंसी और वहाँ पे जगह के हिसाब से और आपकी प्रेफरेंस के हिसाब से अगर आपको वो पोस्ट मिलती है तो वो आपको देते हैं। ये चीज़ यहाँ पर होती है। तो इस हिसाब से बावन हज़ार बावन हज़ार बानवे कैंडिडेट नाइन्टी टू इतने कैंडिडेटों को फाइनली इनका सबमिट हो चुका है प्रेफरेंस फॉर्म। अभी बात करें, अभी ऐसे लोग वो भी होंगे जो अभी अपना result देख रहे हैं cgl सेकंड ईयर का और वो कह रहे हैं यार हमें तो अब पता लग रहा है कि इसमें हमें प्रेफरेंस भी भरना होता है। तो अब आप इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, अब आपको नेक्स्ट ईयर में ही अप्लाई करना पड़ेगा, भले ही आप इसमें पास हो रहे हो तब भी। As per the notice of examination second tier qualifying paper one section three module one जो आपका कंप्यूटर वाला पेपर था और स्पीड टेस्ट वाला था, is essential for qualifying in the final result. आपको टाइपिंग इस स्पीड टेस्ट वाला और इसके अलावा कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट वाला एग्जाम पास करना जरूरी था, जो सेकंड ईयर के पेपर वन के थर्ड सेक्शन के फर्स्ट मॉड्यूल मॉड्यूल का पार्ट था। और First module और सेकंड मॉड्यूल आर, देखिए दोनों ही पास करने जरूरी थे, दोनों ही मॉड्यूल जिन्होंने पास करा है उन्हीं का उन्हीं को अपना लिस्ट में नाम देखने को मिल जाएगा। और इसमें एक और चीज़ बोल रहे हैं, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स और मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ एरर इन्होंने बता रखे हैं पैराग्राफ 16.1 और 2 के अंदर, जो आपका notification में आप वहाँ से चेक करोगे इसको, जो इसकी मेन notification आई थी जब फॉर्म भरवाए गए थे तब की बात हो रही है। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है सेक्शन 1 और 2 में और मॉड्यूल 1 सेक्शन 3 के of paper 1 and paper 2 and paper 3 of tier second exam are as, as follow. मतलब जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपके हैं पहले सेक्शन के और दूसरे सेक्शन के और तीसरे सेक्शन के मॉड्यूल 1 के पेपर 1 के लिए और साथ ही पेपर 2 और पेपर 3, इन तीनों के लिए टीयर सेकंड में। आपको बता दूं टीयर सेकंड में तीन तर, तीन तरह के पेपर हुए हैं। पहला पेपर में तीन सेक्शन रहे थे और, और आपको बता दूं पहले पेपर के तीनों सेक्शन के अलग-अलग जो है फर्स्ट प्लस सेकंड सेक्शन मिलाकर आपके क्वालिफाइंग मार्क्स अलग थे, थर्ड सेक्शन के फर्स्ट मॉड्यूल के क्वालिफाइंग मार्क्स अलग थे और पेपर 2 और पेपर 3 के क्वालिफाइंग मार्क्स अलग थे। सबकी बात करें तो अगर वो यूआर कैटेगरी वाला कैंडिडेट था तो उसके 30% मार्क्स इसमें ज़रूरी थे कम से कम, टोटल मैक्सिमम मार्क्स में से 30% मार्क्स। अब सपोज मानिए वो 200 नंबर का था तो कैंडिडेट के 60 नंबर मिनिमम चाहिए थे। ओबीसी ईडब्ल्यूएस वालों के 25% और अदर कैटेगरी वालों के 20%। Maximum percentage of error allowed in module, देखिए मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ एरर मतलब कि कितना आप एरर कर सकते हो, जो आपके डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट के अंदर एरर था वो आप कितना कर सकते हो, मतलब कितनी गलतियां आपकी एक्सेप्ट हो जाएंगी, तो 20% यूआर वालों की एक्सेप्ट हो रही है। सपोज 20% मतलब जितने, जितने नंबर का वो एग्जाम था उसमें अगर आप 20% भी गलतियां कर रहे हो तो वो एक्सेप्ट कर रहे हैं, उसके अलावा नहीं करेंगे। सेम अगर आप ओबीसी ईडब्ल्यूएस से हो तो 25% आप कर सकते हो, अदर कैटेगरी वाले 30% जो है यहाँ पर अपनी गलतियां कर सकते थे अगर उनसे हो गई हैं। अगर बात करें यहाँ पर कट ऑफ की तो मैं आपको बता दूं कंप्यूटर और स्पीड टेस्ट वालों की जो कट ऑफ है वो मैं बता देता हूँ Category Wise क्या कट ऑफ है आपकी। Category Wise cutoff मैं सबसे पहले बता रहा हूँ यहाँ पर सेक्शन 3 में मॉड्यूल 1 के कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट की बता देता हूँ आपको क्या है रही, क्या रही कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट की जो है कट ऑफ। तो एससी कैटेगरी में 21 मार्क्स कट ऑफ रही है आपकी और एसटी में 21 रही है, ओबीसी में 24, ईडब्ल्यूएस में भी 24 है, ईएसएम में 21 है, यूआर वालों के लिए 27 है। मतलब कि जो लोग टोटल मार्क्स में से अगर 27 नंबर ले आए हैं यूआर कैटेगरी वाले तो वो अपने कंप्यूटर नॉलेज वाले टेस्ट में पास माने जाएंगे। ये आपकी कट ऑफ है, ये अलग से है, याद रखिएगा। जो आपके अलग एग्जाम थे, जो आपके अलग सेक्शन आप देख रहे थे वो पेपर 1 के फर्स्ट और सेकंड वो अलग थे, और ये आपका जो थर्ड सेक्शन था या उसके अंदर जो फर्स्ट मॉड्यूल था वो उसका अलग यहाँ पर आपका कट ऑफ है। तो सबको अलग-अलग पास करना जरूरी था। टेस्ट की बात करें तो स्पीड टेस्ट यानी कि, अ, डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट के अंदर जो कट ऑफ रही है वो cut off on percentage of mistakes, mistakes के परसेंटेज के बेस पर रही है। जिन्होंने भी Fix in module for, अब देखिए इन्होंने बोला है cut off on percentage of mistake, जिन्होंने सिर्फ सेवन परसेंट मिस्टेक करी है वो लोग यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके हैं एससी में। इससे ज़्यादा परसेंटेज मिस्टेक वाले लोग सिलेक्ट नहीं होंगे, मतलब इसमें आप जितना हो सके कम वाला मानना। सपोज अगर आप एसटी में कैटेगरी में हो और आपकी अगर सिक्स परसेंट फाइव परसेंट मिस्टेक रही है टोटल में से, तो आप लोग सिलेक्ट हुए हो। ओबीसी वाले भी इसी तरीके से अपना चेक करेंगे सभी लोग। यूआर वालों की फाइव परसेंट रही है, यानी कि जिनकी भी मिस्टेक सिर्फ पाँच परसेंट हुई है यूआर वालों की, तभी वो सिलेक्ट हुए हैं। इससे ज़्यादा जिनकी मिस्टेक रही है वो लोग सिलेक्ट नहीं हुए हैं। तो ये एक मिस्टेक परसेंटेज वाला सिस्टम से आपको सिलेक्ट किया गया है इसमें। अब मैं आगे आपको चलता हूँ एक और चीज़ पे। ओवरऑल परफॉर्मेंस अगर बात करें, मेरिट लिस्ट, मेरिट लिस्ट जो बनाई गई है ना आपकी, वो टीयर सेकंड एग्जाम के ओवरऑल के बेस पर भी बनाई गई है। जैसे आपको दिखा दूँ, JSO पोस्ट के लिए देखा गया कि टीयर सेकंड पेपर वन का सेक्शन वन, सेक्शन टू और plus paper second. Statistical investigator में ये बता रहे हैं कि किस पोस्ट में किस तरीके से इन्होंने आपकी मैं लिस्ट बनाई है सिलेक्शन वाली, जो आपको भी दिखाने वाला हूँ। बता दूँ कि सेकंड लिस्ट स्टेट, स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर की है ग्रेड सेकंड में, उनकी टीयर सेकंड के पेपर वन के सेक्शन वन प्लस सेक्शन टू और पेपर टू के मार्क्स के बेस पर रही है। इसके अलावा अगर आप बाकी पोस्टें देखते हो जितने भी JSO और S I के पोस्ट, वो इन्होंने पेपर वन के सेक्शन वन और सेक्शन टू के मार्क्स के बेस पर ही बनाई है। अब आप कहोगे कि क्यों भाई इन्होंने आपके जो आपके वो वाले एग्ज़ाम थे, यानी कि आपके प्रोफिशिएंसी यानी कि कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट था और आपका डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट था, उसके बेस पर मेरिट लिस्ट क्यों नहीं बनाई? ये सिंपल कह रहे हैं वो सिर्फ पास करने थे आपको, वो वाले एग्ज़ाम सिर्फ पास करने ज़रूरी थे। उसकी कट ऑफ यहाँ पर दे दी गई है, जिन्होंने उसको पास करा है वो लोग फाइनली अपना नाम लिस्ट में देख पाएंगे, लेकिन उसके बेस पर लिस्ट बिल्कुल नहीं बनाई गई है। लिस्ट सिर्फ सेक्शन वन और सेक्शन टू के बेस पर बनाई गई जो जो कि पेपर वन में रहे थे टीयर सेकेंड में। ये JSO और S I पोस्ट को छोड़कर बाकी पोस्टों के लिए बता रहा हूँ, जो कि एएओ है। फॉर द फॉलोइंग पोस्ट आप देख सकते हो, जैसे कि एएओ, एएसओ, एएसओ हो जाता है, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर हो जाता है, सीएसएस जगह है, एक विभाग है, सेम एमईए करके रहेगा, उसके अंदर भी एएसओ चाहिए इनको। इन, इन इंस्पेक्टर आपको सीजीएसटी और सेंट्रल एक्साइज के लिए इनको चाहिए सीबीआईसी में, और इन इंस्पेक्टर प्रिवेंटिव ऑफिसर इनको सीबीआईसी के अंदर चाहिए। तो आप देख सकते हो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस के अंदर इनको असिस्टेंट चाहिए था। तो ये सारे पोस्ट आपको दिख रहे हैं, इनके इन्हीं पोस्टों में जो लोग सिलेक्ट हुए हैं उनको अपना नाम देखने को मिलेगा, जो कि आप देख पाओगे लिस्ट सेकंड में। पहली लिस्ट JSO और S I की रहने वाली है और बाकी दूसरी लिस्ट बाकी सारे पोस्टों की रहेगी।
सपोज यूडीसी जो है सेंट्रल ब्यूरो एनसीबी के अंदर रहेगी आपकी यूडीसी की पोस्ट, तो ये सारे पोस्ट के आपको दिखेंगे, आपका सेकंड लिस्ट में आपको इसमें सारे नाम दिख जाएंगे जो इस पोस्ट में अप्लाई कर पाए हैं। अब हाँ, बेसिकली जिन्होंने अपना प्रेफरेंस में इन पोस्टों को रखा है, प्लस उन्होंने उन इसी एग्जाम को पास करा है, वही लोग। अब मैं आपको बताता हूँ allocation of post to eligible candidates have been made on the basis of merit cum preference of post submitted by the candidate online, subject to their qualifying in the document DV to be conducted have been provisionally shortlisted. आपको बता दूं सात हज़ार आठ सौ उनसठ ऐसे कैंडिडेट हैं इस बार, मतलब इतने लोग ऐसे हैं। अब यहाँ पर डीवी हो चुका है आपका, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ये कह रहे हैं आपका हो चुका है और आपने प्रेफरेंस भर दी थी, आपको पता होगा। और फाइनली डीवी के बाद candidates have been provisionally shortlisted. Vacancy wise ये बता रहे हैं कितने लोगों को सिलेक्ट किया इन्होंने आपके डॉक्यूमेंट वेरीफाई करने के बाद। Seven thousand eight hundred fifty nine ऐसे कैंडिडेट रहे हैं जो फाइनली इन्होंने अपने आप में यहाँ पर सिलेक्ट किया है। आपको मैं आपको बताता चलूँगा वैकेंसी कितनी है और इन्होंने सिलेक्ट कितनों को किया है। तो आप देखेंगे तो ई डब्ल्यू एस से सात सौ चालीस वैकेंसी है, ई डब्ल्यू एस के सभी वैकेंसियों को भर दिया गया है, एस सी में भी भर दिया है, एस टी में भी फिल है, ओ बी सी में फिल है, यू आर में भी फिल कर दी गई है। टोटल आप देखोगे तो सारी वैकेंसी अभी इन्होंने भर दी है। अभी आप देखोगे आप कहोगे कि यार ये वैकेंसी आप आठ हज़ार चार सौ प्लस बता रहे हो, तो ये वैकेंसी हमें कम क्यों दिख रही है? क्योंकि आपको पता होगा बीच में एक notice आया था जिसमें वैकेंसी बढ़ी हुई थी, तो उसके रिगार्डिंग अभी आपको आगे क्लियर करता हूँ ये क्या है। सबसे पहले आप ये देखो कि आपकी अभी, अभी के हिसाब से आप ये समझो इनकी वैकेंसियाँ इतनी है और इन्होंने सारी वैकेंसियाँ भर दी हैं, इतने लोगों को सिलेक्ट कर लिया है, लिस्ट में सबको नाम दिखेगा। एक्स सर्विस मैन में भी आप देख सकते हो, तो सभी लोग जितने इनको चाहिए थे इन्होंने उतने ही लिए। हालांकि डिसेबिलिटी में अगर आप देखें तो इन तीनों डिसेबिलिटी को छोड़ के बाकी डिसेबल वाले कैंडिडेट साठ चाहिए थे इन्हें, इन्होंने सिर्फ अट्ठावन को लिया, यानी इन्होंने अभी यहाँ पर दो वैकेंसियाँ यहाँ पर इसमें वैकेंट छोड़ी हैं। अब हो सकता है कैंडिडेट वहाँ पर उतने ना मिले हों या पास ना कर पाए हों, उतने, उतने डीवी में फेल हो गए हों या फिर कहीं और किसी स्टेज पर वो फेल हो गए हों। तो आप समझ रहे होंगे सात हज़ार आठ सौ उनसठ लोग लिस्ट में दिखने वाले हैं आपको जो फाइनली सिलेक्ट हुए हैं, इतने ही वैकेंसी इन्होंने यहाँ बताए हैं उसके हिसाब से। हाँ, आपको लिस्ट के अंदर लास्ट कैंडिडेट जो भी सिलेक्ट हुआ है, अभी देखिए मैं आपको बता दूं, अब मैं आपको कट ऑफ बताने वाला हूँ बाकी पोस्टों का, और साथ में ये बताऊंगा जो कैंडिडेट लास्ट सिलेक्ट हुआ होगा उसका डेट ऑफ बर्थ आपको देखने को यहाँ मिलेगा।
जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर JSO और S.I यानी कि इन्वेस्टिगेटर, इन दोनों पोस्टों पे मैं आपको बता देता हूँ कि किस पोस्ट की, यानी इनके पोस्ट कोड तो आपको दिखी गए, इन पोस्टों पर Category Wise कितनी वैकेंसी थी और कितनी भर गई और उनमें आपकी क्या कट ऑफ रही, टोटल मार्क्स की कट, टोटल मार्क्स बताए जाएंगे उसके हिसाब से, मतलब कि लास्ट कैंडिडेट जो सिलेक्ट हुआ उसके टोटल मार्क्स कितने आए हैं टीयर सेकंड के पेपर टू के अंदर और टीयर सेकंड के पेपर वन के अंदर आपके उनके उस कैंडिडेट के कितने मार्क्स आए हैं लास्ट के, जो उस कास्ट में या कैटेगरी में लास्ट सिलेक्ट हुआ है उसकी डिटेल आपको यहाँ मिलेंगी। सपोज आपके नंबर इस कैंडिडेट से अगर ज़्यादा है तो आप डेफिनेटली अपना नाम लिस्ट में देख पाओगे, क्योंकि आप सभी लोग सिलेक्ट हो। अभी जो लोगों के मार्क्स इससे कम है वो लोग सिलेक्ट नहीं है। अब मैं आपको बता दूं, आप पता कैसे करोगे अपने मार्क्स, तो इसके लिए तो आपको ये बता दूं कि अभी किसी की भी अभी जो लोग सिलेक्ट हुए हैं नहीं हुए हैं, दोनों के result आने में भी समय जाएगा, जिसमें आपके मार्क्स और आपकी result कि आप सिलेक्ट हुए हो नहीं हुए, सभी का लिस्ट अभी बाद में आएगा। तो सबसे पहले आप देखो Category Wise EWS में बारह वैकेंसी है, बारह भर गई हैं, और एससी कैटेगरी में चौबीस की चौबीस भर गई है। इन दोनों पोस्टों के लिए बात कर लेते हैं। जो लास्ट कैंडिडेट सिलेक्ट हुआ है ईडब्ल्यूएस में उसके मार्क्स टोटल 400.5 आए हैं और इस कैंडिडेट के सेकंड ईयर के पेपर सेकंड में उसके 116.5 मार्क्स आए हैं। पेपर सेकंड के पेपर वन सेक्शन वन में उसके मार्क्स 140 आए हैं। ये लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट है जिसका डेट ऑफ बर्थ 2002 के मई के 11 तारीख में हुआ है। सेम एससी कैटेगरी वाला कैंडिडेट आप देख सकते हो 24 के 24 सिलेक्ट, 360 टोटल मार्क्स कैंडिडेट लाया है और 360 में से चौरासी मार्क्स कैंडिडेट जो लाया है वो टीयर सेकंड के पेपर सेकंड में लाया है। मेल है फीमेल है ये यहाँ पे क्लियर नहीं है, लाई है भी हो सकता है। और पेपर सेकंड के पेपर वन के सेक्शन वन में लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट महिला पुरुष जो भी हो 121 नंबर लाए हैं इस कैंडिडेट के द्वारा और इसका डेट ऑफ बर्थ 1993 सितंबर की 26 तारीख में हुआ था। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये सारा अभी चल रहा है आपका JSO पोस्ट का चल रहा है। तो सभी लोग यहाँ से अपना कट ऑफ चेक कर लेंगे इन पोस्टों का, दोनों का ही चेक कर लेंगे सभी लोग। इसी तरीके से स्टैटिकल इन्वेस्टिगेटर का भी आप चेक कर लेना यहाँ से, डिसेबिलिटी वाले भी अपने कट ऑफ्स को देख के चलना थोड़ा। हाँ, मैं आपको यहाँ पर इसमें यूआर का क्लियर करता हूँ। जे JSO में यूआर कट ऑफ गया है three hundred ninety three point five totally. Total अगर कोई कैंडिडेट इतने मार्क्स से कम लाया है तो वो सिलेक्ट नहीं हुआ है। और इंडिविजुअली अगर कोई कैंडिडेट पेपर टीयर सेकंड के पेपर सेकंड में 93 मार्क्स से कम ला रहा है, तो सॉरी 93.5 मार्क्स से कम लाया है तो सिलेक्ट नहीं हुआ। JSO के लिए 146 मार्क्स अगर वो सेक्शन वन पेपर वन में लाया है टीयर सेकंड में, मेल फीमेल जो भी, तो वो लोग इससे कम वाले लोग सिलेक्ट नहीं हुए, सिर्फ इसके ऊपर वाले सिलेक्टेड मिलेंगे लिस्ट में। तो आप सभी लोग इस तरीके से अपना चेक कर लेना यहाँ पर।
चलिए थोड़ा आगे आ जाते हैं। अब मैं बाकी पोस्टें जो उन दोनों पोस्ट को छोड़ के बाकी जो पोस्टें हैं, suppose B zero three, B zero three एक पोस्ट का कोड है, आपने जो ऊपर अभी पोस्ट देखे उसमें आप अपने कोड मैच कर लेना, उस हिसाब से जो बी जीरो थ्री पोस्ट है उसमें ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में जितनी वैकेंसियाँ थी सारी भर गई हैं। टोटल मार्क्स तीन सौ सोलह आए हैं लास्ट सिलेक्टेड कैंडिडेट की जो सिलेक्ट हुआ है, और उस कैंडिडेट के एक सौ पैंतालीस मार्क्स टीयर सेकेंड के पेपर वन के सेक्शन वन में आए हैं। उसकी डेट ऑफ बर्थ 1998 के फेबररी में पच्चीस तारीख की है। तो आप इस तरीके से सभी लोग अपनी Category Wise यहाँ से मिला लेना और कौन से पोस्ट का देखना है आप यहाँ से देख लेना। तो ये टेबल लंबा होगा क्योंकि हर एक पोस्ट की इसमें डिस्कशन हुई है। तो इसमें हम आगे चलते हैं। तो ये आपका हो गया यहाँ पे फाइनली आप यहाँ से चेक कर लेना अपने अपने पोस्टों के बारे में। अब, अब ये कह रहे हैं वैकेंसी जो थी ए ए ओ पोस्ट की, जैसे कि असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर और असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की और ऑडिटर और accountant have been withdrawn by the user department. इन्होंने बोला है, एक चीज़ ध्यान रखिए, यहाँ पे बता रहे हैं, आप अगर देखो मैं ऊपर देख रहा था कि ए ए ओ पोस्ट नहीं दिखा मुझे, ए एस ओ दिख गया था, JSO दिख रहा था और एस I और इन्वेस्टिगेटर का भी दिख रहा था और, और भी बहुत सारे पोस्ट मुझे दिखे। मैं वही सोच रहा था कि ए ए ओ पोस्ट क्यों नहीं दिख रहा है यहाँ पे, ना उसका कट ऑफ दिख रहा है ना कुछ दिख रहा है। तो ये कह रहे हैं कि जो ए ए ओ पोस्ट था, जिन्होंने भी असिस्ट, अभी इनमें नुकसान हो गया उन लोगों का जिन्होंने असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के पोस्ट के लिए तैयारी करी, फॉर्म भरा, एग्जाम दिया, क्योंकि इस पोस्ट को जो है यूज़र डिपार्टमेंट द्वारा इसको विड्रॉ कर लिया गया है। अगर आप फाइनल वैकेंसी वाले notice को देखोगे जो हमने डिस्कस किया था, जिसमें आपकी 8415 के ऊपर वैकेंसी कर दी गई थी, तो अभी और आप अभी देख रहे हो कि 7800 के लगभग लोग सिलेक्ट हुए, तो बाकी के 500 600 के लोग, 600 के लगभग लोग कहाँ गए, वो वैकेंसी कहाँ गई। तो फाइनली ये इन पोस्टों की होंगी, ज़रूर ए ए ओ की होगी, जिसमें आपका assistant accounts officer, audit officer और ऑडिटर और अकाउंटेंट जैसे पोस्ट थे, उन सभी को ये चार तरह के पोस्टों को इन्होंने वापस ले लिया है। अब ये इनको पता होगा इसके कारण क्या है, अभी इसमें वैकेंसियाँ नहीं भरी जाएंगी, तो ये वैकेंसी खाली हुई है। अब ये वैकेंसी जो अभी खाली हुई है, तो ये आपको नोटिस, अभी इसमें आपको इन, इनके सिलेक्टेड कैंडिडेट नहीं देखने को मिलने वाले, ये वैकेंसियाँ वापस हो गई हैं, ये वाली। अब मैं आपको बता दूं, जो अभी आपने ऊपर पोस्ट देखे, जो आप ऊपर देख रहे थे कि बी जीरो थ्री का कट ऑफ देख रहे थे, तो बी जीरो थ्री मतलब था assistant section officer, B zero four मतलब असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, लेकिन वो इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो, इंटेलिजेंस ब्यूरो में आई जी आई बी में है, और central secretariat service department of personnel and training डॉप्ट के अंदर है, और ए एस ओ की पोस्ट मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में भी दी गई है, एक्सटर्नल अफेयर्स के अंदर भी दी गई है। तो ये सारे पोस्ट आपको दिख रहे होंगे, इन पोस्टों के नाम और ये किस विभाग में थे, तो इससे आप कट ऑफ आसानी से चेक कर सकते हो। तो ये टेबल उसके लिए काम बहुत आएगी। और मैं इसमें एक चीज़ और आपको दिखाता चलता हूँ।
देखिए इसमें आपको कहीं भी सब इंस्पेक्टर का भी था, जो कि एनआईए के अंदर सब इंस्पेक्टर लिया जा रहा था होम अफेयर्स में, उसके लिए भी वैकेंसियाँ थी, उसकी कट ऑफ भी आप यहाँ से ऊपर देख सकते हो। तो ये सारा पूरा आपका था। तो अब आप एक चीज़ और देखो, तो मैंने जो अभी कहा ऊपर कि कुछ वैकेंसियाँ वापस ली गई, उसके कारण यहाँ पर स्पष्ट बिल्कुल नहीं है। आप देखोगे ये कुछ पोस्टें हैं, इसको कह रहे हैं have been withdrawn withdrawn by the user department. तो इन पोस्टों को वापस कर दिया गया, यानी ये आपको ना इनकी कट ऑफ देखने को मिलने वाली है और ना ही इनका result देखने को मिलने वाला है। इसी वजह से वैकेंसी आपकी अभी कम हो चुकी है। जिनके मार्क्स सेम आए होंगे सेकंड ईयर के पेपर्स में अलग अलग इंडिविजुअल भी, तो उनके मार्क्स की जो डिसाइडिंग हुई है कि किसको मेरिट में ऊपर रखा जाएगा, तो वो आपका इन बेस पर रखा गया है। फाइनली जो लोग सेक्शन वन पेपर वन पेपर वन के सेक्शनों में ज़्यादा मार्क्स लाए उनको पहले रखा गया है, फिर डेट ऑफ बर्थ देखी गई है, फिर उसके बाद अल्फ़ाबेटिकल नेम ऑर्डर देखा गया है, और इस तरीके से आपके टाई केस को सॉल्व करा है। यहाँ पे यहाँ पर दो रोल नंबर है, आपको बता दूँ, double zero double two zero one zero eight three seven zero five और four two zero five zero zero one five three four. ये दोनों कैंडिडेट ऐसे हैं, मेल फीमेल जो भी हो सकते हैं, ये इनका जो है इनको डिवाइड कर दिया गया है, इनका result जो है इनका प्रोसेस में नहीं लाया जाएगा, इनका result नहीं बनाया जाएगा। तो आप लोगों के result नहीं आएंगे जो ये दो result आपको दिख रहे हैं, दो नाम दिख रहे हैं। और यहाँ पर दस ऐसे कैंडिडेट और भी दिख रहे हैं मुझे जिनके रोल नंबर दिख रहे हैं, इनके भी जो है कुछ कारणों से इनके result भी अभी जो है नहीं आए हैं, तो इनके result होंगे लेकिन आएंगे, इनके result आएंगे, उन दोनों के नहीं आएंगे जो आपको ऊपर दिख रहे हैं, वो result उनके नहीं आ रहे हैं। पोस्ट डिक्लेरेशन, अब देखिए आपको बता दूं further process of DV, if a candidate does not receive any, अगर मान लीजिए किसी कैंडिडेट को इस फाइनल result के छः महीने के बाद तक भी आपको मान लीजिए ऐसा कुछ नहीं आ रहा है कि आपको कि एलोकेट नहीं हुआ, आपको मान लीजिए अभी तक किसी को डिपार्टमेंट अलॉट नहीं हुआ है, सपोज ऐसे कैंडिडेट भी हैं, अगर छः महीने तक भी ऐसा हो रहा है कि नहीं आ रहा है, तो ऐसे आप में आप तुरंत कम्युनिकेट कर लो अपने अपने उस डिपार्टमेंट से जिसमें आपको जॉब मिलने वाली थी, जिससे कि इसके बाद आप नहीं ले सकते हो। आपके पास मान लीजिए अभी तक कंफर्मेशन नहीं आया है, आप result में अपना नाम देख पा रहे हो, लिस्ट में देख पा रहे हो, लेकिन आपको कहीं भी ऐसा कोई कम नहीं, आपको बताया नहीं जा रहा कि आप फाइनली इस डिपार्टमेंट में सिलेक्ट हुए हो, अपॉइंट हो गए हो, ऐसा कुछ नहीं बताया जा रहा। तो ऐसे में और आपको डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने वहाँ नहीं बुला रहे हैं जहाँ पर आपका सिलेक्शन हुआ है, तो ऐसे में आप तुरंत उस डिपार्टमेंट से कम्युनिकेट करके बोलो और अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर लो। छः महीने का समय रहेगा, छः महीने के बाद अगर आप ये चीज़ करते हो, जॉब मिलने के बाद कह रहे हो कि हमें ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है, हमें बुलाया नहीं जा रहा है, तो ऐसे में फिर उस छः महीने के बाद कुछ नहीं होगा, फिर आप दोबारा नए recruitment में शामिल होगे। कोई वेटिंग लिस्ट अभी इसमें नहीं आएगी, पहले बता दूँ, जो वैकेंसी अनफिल्ड रह गई है, हाँ, जो वैकेंसी अभी खाली रह गई, अभी सपोज अभी कुछ पोस्ट जो है इनमें वैकेंसियाँ खाली छोड़ी गई, वापस ली गई, तो कुछ वैकेंसी यहाँ पर खाली रही हैं। डेफिनेटली वो जो आपको वैकेंसी बताई गई अभी मैंने बताई, जो एक्स्ट्रा पोस्टों को हटाया गया है, कुछ पोस्टें हटाई जो, उनकी वैकेंसी अब नेक्स्ट ईयर में ही भरेंगे, इस साल छोड़ दी है वो खाली रहेंगी। हाँ, तो आपकी फाइनल आंसर की टीयर सेकंड की जो थी उसके बेस पर ही ये result बनाया गया है, मेरिट लिस्ट बनाई गई है। और अगर बात करें फाइनल आंसर की कब आ रही है और कितने लोग सिलेक्ट हुए कितने नहीं हुए, सभी का result, सभी लोगों का जिन्होंने भी एग्ज़ाम दिया था, भले ही वो सिलेक्ट हुए नहीं हुए, उन सभी का result मार्क्स प्लस वो सिलेक्ट है या नहीं, इसके साथ प्लस फाइनल आंसर की सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। ये आप ये कह लो कि दिसंबर एंड तक ये चीज़ें आपको मिल जाएंगे SSC के website पे। तो आपको मैंने कट ऑफ बता दिया है और सारी डिटेल इस जॉब के बारे में बताई है कि कट ऑफ में क्या कुछ आया है इस बार के में, और बहुत लोग सिलेक्ट हुए, हज़ारों की संख्या में लोग सिलेक्ट हुए। चलिए मैं आपको लिस्ट दिखा देता हूँ। इसमें पहले ही लिस्ट आपकी ये जो है वो है JSO और S.I Investigator के पोस्ट की लिस्ट है, जिसके अंदर रोल नंबर के ऑर्डर में लिस्ट रहेगा, कोई रैंक नहीं है ये, आप इसको रैंक ना माने। अगर कोई कैंडिडेट रैंक मान रहे, रैंक में आपको बताया तो रैंक आपकी ये रही, देखिए एंड में आपको रैंक भी दिख जाएगी। ये कैंडिडेट की रैंक है सारी, मतलब कि किसकी कितनी रैंक आई, मतलब कौन कितने स्थान पर रहा, मतलब कौन कितना टॉपर रहा, कौन कितना हवा में रहा, कौन कितना पानी में, या वही सारी बातें कि कौन ऊपर है और कौन नीचे, सभी यहाँ से देख सकते हैं। मतलब कि अगर बात करें सबसे पहले रोल नंबर वाइज अगर देखें तो फोर्टीन ज़ीरो थर्टी मतलब forty one four zero three zero two zero two zero nine Ramandeep candidate का नाम, फादर नेम गोपाल राम और 1999 के फरवरी के सेवन तारीख का बर्थ है और कैटेगरी सिक्स कैटेगरी सिक्स इनकी है, यानी कि ये ओबीसी अदर बैकवर्ड कास्ट से कैंडिडेट है और इनका जो है सी चौंतीस पोस्ट में इनका सिलेक्शन हुआ है। सी चौंतीस में आपको बता देता हूँ यहाँ पर क्या है। सी चौंतीस जो है वो आपका JSO का पोस्ट रहेगा। एक बार मैं आपको यहाँ से क्लियर करता चलता हूँ। हाँ सी चौंतीस आपका JSO का पोस्ट है। देखिए सी चौंतीस आपका JSO का पोस्ट है। तो ये candidate Ramandeep candidate JSO post के लिए, यानी कि जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर के पोस्ट के लिए ये कैंडिडेट फाइनली सिलेक्ट हुए हैं और इनका जो है रैंक 49 आया है, यानी कि all india में ये पूरे भारत देश में ओबीसी कैटेगरी रैंक इनका 49 है। ओबीसी कैटेगरी में ये उनचासवें स्थान पर रहे हैं अपने इस पोस्ट के लिए सिलेक्शन में। अमित नाम के कैंडिडेट का रोल नंबर यहाँ पर दिख रहा है, फादर नेम हरिचंद दिख रहा है और इनका जो है 2000 ईयर का जो है बर्थ है सितंबर महीने की चार तारीख का और इनकी कैटेगरी भी ओबी ओबीसी ही है और इनका भी इनकी 94 रैंक आई है। तो इस तरीके से आप सभी लोग देख सकते हो रैंक वाइज अपना यहाँ पे रैंक भी देख सकते हो सभी लोग और साथ में अपने नाम के साथ देख सकते हो कि आप लोग सिलेक्ट हुए हो या नहीं हुए हो। यहाँ पर मार्क्स नहीं मिलेंगे, मार्क्स बाद में आएंगे, मैंने आपको ये बात पहले भी क्लियर करी है। यहाँ सिर्फ आप अपना ये देख सकते हो कि आप लोग सिलेक्ट हुए हो या नहीं हुए हो। देखिए कुछ लोगों की कैटेगरी सब कैटेगरी दो तरह की कैटेगरी होंगी, जैसे कि ये नाइन और फोर है। इस जैसे कि ये नवदीप कुमार नाम के कैंडिडेट हैं, चंदन सिंह फादर का नेम है और इसमें आप देखो तो इनका जो है इनकी रैंक आई है 156 और इनके जो है नाइन और फोर दो तरह की कैटेगरी, मतलब ये यूआर कैटेगरी से हैं और साथ में ये डिसेबिलिटी है इनको OH, तो इस वजह से ये इस तरीके से इनकी दो तरह की कैटेगरी है और दो तरह की कैटेगरी है, एक तो आपकी इनकी मेन कैटेगरी और दूसरा सब कैटेगरी जो कि डिसेबिलिटी हो सकती है, रिजर्वेशन भी हो सकती है। तो आप यहाँ से इस तरीके से देखोगे सभी लोग सभी लोग अपने मार्क्स को अपने डिटेल्स को इस तरीके से चेक करेंगे। देखिए मैं आपको JSO में थर्ड रैंक लाने वाले कैंडिडेट का नाम बता देता हूँ। यहाँ पर सबसे कम रैंक, सबसे बढ़िया रैंक मुझे मिल गई है Tanuja Bhati. Tanuja Bhati candidate JSO post में रैंक थ्री पर आए हैं और इनका जो है यूआर कैटेगरी से है ये JSO पोस्ट के लिए। आप देख सकते हो यहाँ पे रैंक थ्री है इनका। देखिए यहाँ से मुझे रैंक फोर भी मिल गए हैं। डॉली नाम की कैंडिडेट है रैंक फोर पे।
तो इस तरीके से आपको आसानी होगी, आप सभी लोग इस तरीके से अपना चेक कर पाओगे कि आप लोगों का रैंक क्या है बेसिकली, और आपके क्या, आप लोगों का जो रोल नंबर है और नाम और डेट ऑफ बर्थ की मदद से आप लोग अपने आप को यहाँ पर ढूंढ पाओगे पूरे लिस्ट में। तो लिस्ट में अगर JSO की बात करें तो 193 कैंडिडेट ही टोटल सिलेक्ट हुए हैं, आप देख पा रहे हो इस चीज़ को। तो मेरे को इस वाले लिस्ट में तो टॉपर को ढूंढना आसान मुश्किल नहीं होगा, मैं रैंक वन को भी आसानी से ढूंढ पाऊंगा। लेकिन रैंक वन आपको देखिए मेरे को मिल गया है रैंक वन भाई, हमें हमारा रैंक वन JSO टॉपर मिल चुका है। कौन है ये? सौरभ, सौरभ कुमार वर्मा, अजीत लाल वर्मा के पुत्र के यहाँ पर टॉप करा है, यानी कि अजीत लाल वर्मा फादर नेम है। और यहाँ पर इस कैंडिडेट ने जो है JSO पोस्ट में जो है टॉप कर दिया है। और इनके बर्थ आप देखें तो 1992 का बर्थ और 5 मार्च का बर्थ है और इन्होंने JSO पोस्ट पर टॉप करा है। आप यहाँ से देख पा रहे हो इनका कैटेगरी मैं बताता चलता हूँ। यहाँ पर ज़ीरो मतलब ये EWS से हैं, मतलब मेन कैटेगरी UR रहेगा और EWS इनका रिजर्वेशन कैटेगरी है, रिजर्व कैटेगरी है। तो ये EWS वाले कैंडिडेट ने यहाँ पर टॉप मारा है JSO में। तो आप दोनों ही पोस्ट का चेक कर सकते हो यहाँ से, JSO का भी और SI पोस्ट का भी। आ, आगे बढ़ लेते हैं, यहाँ पर थोड़ा सेकंड लिस्ट में आ जाते हैं। जो बाकी पोस्ट रह गए हैं आपके, जैसे कि आपका जो है AAO जैसा ASO, ASO पोस्ट है, सब इंस्पेक्टर जो है उसका पोस्ट जो है, और बाकी जो पोस्ट है उनके result आप यहाँ से देख सकते हो। मैं आपको बता दूं लिस्ट के अंदर मेरे को यहाँ पर एक 4722 रैंक का कैंडिडेट मिला है, जिसका नाम जो है धीरज पचोरिया नाम का कैंडिडेट है और कैंडिडेट का 1992 का बर्थ है, आप देख सकते हो यहाँ पर। और इनका बी सिक्सटीन, बी सिक्सटीन एक बार ज़रा बताएं तो बी सिक्सटीन भाई किसका है, आपको बी सिक्सटीन बता देते हैं भाई। इंस्पेक्टर CGST और सेंट्रल एक्साइज में इनकी, यानी कि central board of indirect taxes और customs CBIC department of revenue में ये कैंडिडेट फाइनली सिलेक्ट हुए हैं, जिसकी बात मैं अभी कर रहा था। ये पहले वाले लिस्ट में ये वाले की इनकी कैटेगरी वन है, तो कैटेगरी वन आप सभी लोग यहाँ देखो तो ये अनुसूचित जाति से ये कैंडिडेट आ रहे हैं। तो आप लोग यहाँ से अपना अपना चेक कर सकते हो, सभी लोगों को आसानी होगी चेक करने में, इस तरीके से चेक कर पाएंगे यहाँ पर किसकी कितनी रैंक है। बात करें तो इसमें अभी अगर छोटी रैंकों की बात करें, मतलब कि टॉपर्स की बात करें तो कहीं ना कहीं बीच में आपको लिस्ट में देखने को मिलेंगे। मैं सोच रहा था एक छोटी कोई रैंक मिल जाए तो आपके साथ डिस्कस कर दूं।
देखिए मुझे 103 रैंक के कैंडिडेट मिले हैं, एक 103 रैंक आई है कैंडिडेट की, बी सिक्सटीन मतलब सेम वही पोस्ट है इनका भी, और इनका नाम है शुभम सुमन। ये कैंडिडेट की 103 रैंक है, ये all india रैंक रहेगी। अब बात करें नाइन कैटेगरी यानी यूआर से, जिनका यूआर में रहेगा वो अपनी all india रैंक, रैंक मानेंगे क्योंकि वो एक all india टॉपर रहेंगे। हालांकि रिजर्वेशन वाले भी all india रैंक बेस पर ही रैंक लाए हैं, लेकिन उनका कैटेगरी रैंक होगा तो वो उनके कम मार्क्स में रैंक है, तो ये एक फ़र्क रह जाएगा। तो आप सभी लोग यहाँ से देख लेना सभी लोग। अगर मैं आ जाऊँ लास्ट पे, तो लास्ट में आप देखोगे तो इस वाले लिस्ट में आपको 7,656 लोग दिखेंगे सिलेक्टेड। इसको और प्लस उस वाले को प्लस करोगे तो 7,800 प्लस के लगभग यहाँ पर सिलेक्शन हुए हैं। बाकी वैकेंसी जो थी वो ड्रॉप करी गई है कुछ पोस्टों की, जो मैंने आपको बताया। और ये सारा कुछ मैंने आपको वीडियो के नीचे शेयर करा है, सारे notice को, सारी जानकारियों को, सब लोग वहाँ से जाके देख लो। तो चलिए यही आपके लिए update था, सबको सब कुछ समझ आ गया होगा। आपको कुछ डाउट रहा हो कमेंट में बता देना, और इस जानकारी को देश विदेश पूरे दुनिया में, भारत देश में स्पेशली हर एक गली मोहल्ले तक, जिले तक पहुंचा देना। बहुत इंपॉर्टेंट update था आप सभी के लिए। चलिए आपसे मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।